तो फ्रेंद्स वेडियो है पाकिस्तानी एंड लेफ्टिस्ट मेल्डाउंस आफ्टर यसीन मलिक पनिष्ट वाह मेल्डाउन हो गया जी उनका शुरू पहले भी कितना आता है उनका पता चल जाना चाहिए कि कौन स्थाइब के लोग है और पबलिक को याद रखना चाहिए औ आप चैनल पर नहीं हो और आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बाद नोबल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमाई सारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जैसे में अप्लोड करें अगर आपको वीडियो पसाना था प अब आप उसकार चले रहे हैं मासूम कश्मीरियों के खून में हाथ होने के बाद तीस साल के बाद फाइनली इस आदमी और इसके टरर और्गनाइजेशन के जो विक्टिम्स हैं उनको कुछ इनसाफ मिला है NIA के कोर्ट ने अपना एक जज्ज्मेंट दिया है जिसमें यासीन मलिक को टरर फाइनसिंग और मनी लॉंडरिंग के चार्जेज में उम्रकैत की सजा सुनाई गई है Unfortunately बहुत लोग जो होप कर रहे थे कि इस आदमी को फासी दी जाएगी वो फासी अनाउंच नहीं की गई है जिससे कि बहुत लोग आप जैसा समझ सकते हैं नाखुश हैं खास कर Indian Air Force Officer Ravi Khanna की पतनी Ravi Khanna वो Indian Air Force के officer है जिनके खून का directly यासीन मलिक के ओपर आरोप है Court ने कहा है कि Money Laundering के cases में Terror Financing के cases में Death Penalty नहीं दी जाती है इसलिए इस case में भी Death Penalty नहीं offer की गई है तो courts ने जो sentencing की है यासीन मलिक की वो इन charges पर की है Section 120B of IPC में 10 साल की सजा सुनाई गई है UAPA के charges में उमर कैद की सजा सुनाई गई है और Section 121 IPC यानी Waging War Against the State में भी उमर कैद की सजा सुनाई गई है अब देखे जेनरेडी में Encounter Culture को सपोर्ट नहीं करता हूँ लेकिन अगर कोई आदमी है जो योगी जी की उस पुलीस वैन में बैटना डिजर्फ करता है जो पुलीस वैन बीट सड़क में उलड़ जाती है तो वो ये आदमी है तो ये जो hearing हुई थी जिसमें यासीन मलिक को सजा सुनाई गई है उसमें कमाल की बात ये थी कि hearing के दोरान यासीन मलिक ने अपने आपको एक गांधियन बताया था वा बेटा वैसे अगर सोचा जाए तो कुछ गलत नहीं बोल रहा है याद करिये गांधी जी ने एक बार कहा था कि मुसल्मान हिंदू का कितना भी कतल याम करे हिंदूों को मुसल्मानों की तरफ नफरत कभी भी नहीं रखनी चाहिए अगर मुसल्मान सभी हिंदूों को मार कर एक नया इंडिया बनाना चाहें तब हिंदूों को खुशी खुशी मौत को गले लगाना चाहिए तो अगर गांधी जी के इस बयान को मद्दे नजर रखा जाए तो यासीन मलिक तो गांधीयन है ही और यासीन मलिक के सेंटेंसिंग के बाद एक बाद तो हमें हमेशा याद रखनी चाहिए किस तरह से हमारे देश की मीडिया ने हमारे देश के कई politicians ने अलग-अलग parties के politicians ने इस जानवर को एक youth icon की तरह और एक activist की तरह दर्शाया था किस तरह से हमारे देश के बड़े-बड़े media houses ने इस आदमी को एक youth leader दिखा कर अपने conferences में speech देने के लिए बुलाया था आज दुखी तो बहुत होगे तो कसम से अगर ये youth leader है अगर ये activist है फिर तो जॉनी सिंज भी virgin है फिर तो राहूल बाबा भी प्राइम मिनिस्टर है और स्वरा भासकर भी successful actress है कसम से यार हमने भेड की पोशाक में भेडिये को तो देखा है लेकिन भेड की पोशाक में चर्सी को पहली बार देख रहे है और जो लोग 10 साल पहले इस आदमे को youth leader बुला रहे थे वो आज पता नहीं क्यों बिल्कुल चुप बैठे हुए है मुझ से चूवी तो भाईया इस बात से surprised हूँ कि दवायर ने अभी तक इस आदमी को physics teacher का बेटा कैसे नहीं बताया है NDTV ने इसको instagram reels का fan कैसे नहीं बताया है बर्खादत ने इसको बिर्यानी और आनुदम का fan कैसे नहीं बताया है अभी तक लेकिन देखिए भले ही बहुत सारे लोगा चुप बेटे हों लेकिन सब लोग चुप नहीं है पाकिस्तान जिस देश का national motto है जिंदगी जंडबा फिर भी घमंडबा वो और उनके पाल तो कुट्टे आजकर बड़े दुखी है महबूबा बफ्ती ने कहा के यासिन मलीक को अरेस्ट करने से कश्मीर का जो सिचुएशन है वो और भी कॉम्प्लिकेट हो जाएगा हाँ भई अरे अगर आप जहरीले साब के दात निकाल लीजेगा तो वो डसेगा कैसे कंप्लेन तो करेगा ही पाकिस्तानी जर्नलिस्तों यासिन मलीक को नेलसन मंडेला से कंपेर कर रहे है विस्ट जिट्टी लड़के हो तुम चुप रहा हो पाकिस्तानी आर्मी का जो ट्विटर हैंडल है वो भी यासिन मलीक के अरेस्ट की निंदा कर रहा है वैसे देखिए मुझे ये ट्वीट देखकर बहुत खुशी हुई मुझे हमेशा खुशी होती है जब लोग अपने पालतू-कुतू के लिए इस तरह से प्यार और कंसर्ण दिखाते हैं और फिर यासिर मलिक को सपोर्ट करने के लिए पाकिस्तान के बड़े मुमिन शाही दफ्रीदी आये जो की इतने बड़े मुमिन हैं कि बुद्परस्ती से लड़ने के लिए वो अपना टीवी फोड़ने को भी तयार है इन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो बहुत बड़ा हुमन राइट्स अब्यूस कर रहा है वा बेटा पाकिस्तानी हुमन राइट्स की अब्यूस की बात कर रहे है अब घोडों की रेस में गदे भी दोड़ेंगे बलब कसम सया पाकिस्तानियों को भी एक लेवल पे दाद देनी पड़ेगी पाकिस्तान देश की पूरी स्टोरी को नाना पाटेकर ने एक्स्प्लेइन किया है इसके बावजूद आप पाकिस्तान को देखिए इस देश से कसम से लोगों को इंस्पिरेशन लेना चाहिए हमारे देश के लॉंडों को देखिए है इनकी गर्फरेंड इनको छोड़के चली जाती है तो अपनी जान देने की बात करने लगते है बलकि पाकिस्तान को देखिए आतंकवादियों ने, इसलेमिजम ने और इंडियन आर्मी ने इस देश के पिछोड़े का शामी कबाब बना कर रखा हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद पाकिस्तानियों की अकड़ नहीं जाती है और देखिए पाकिस्तान तो यार जो करता है वो करता रहेगा आईए भारत के मीर जाफरों की बात करते है क्योंकि कमाल की चीज़ क्या है कि आज जबकि पूरे देश को यासी मलिक के सारे करतूतों की नॉलेज है उसके बावजूद इंडिया में ऐसे लोग हैं जो इनोसेंट इंडियन्स के बजाए यासी मलिक को सपोर्ट कर रहे हैं जिन लोग के पास टर्रिस को डिफेंड करने का कोई आर्गुमेंट नहीं है तो वो उन कोर्ट्स को फैशिस बोल्डर है जिन कोर्ट्स ने लीगली इस आदमी को कन्विक्ट किया है हालत ऐसी है कि एमनेस्टी इंडिया का जो एक्स चेर्मेन हुआ करता था वो आतंकवादी को डिफेंड कर रहा है आप देखिए कितरी बुरी हालत हुआ करती थी इंडिया की 10 साल पहले कि एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसी हूमन राइट्स और जो इंडिया हैट था वो खुलम-खुला आतंकवादी सपोर्टर है मतलब इंडिया के लेफ्टिस्ट ऐसे है के यासीन मलिक ने कोट में खुद बोला है कि मैं गिल्टी हूँ उसके बाद भी इंडिया के लेफ्टिस बोल रहे कि नहीं तू बेकसूर है तू है तिरको पता नहीं है लेकिन तू है कश्मीर फाल्स ने देखिए सच ही दिखाया था तू हमारी ये गौवर्मेंट हमारी नान वाइलेंट डेमोक्राटिक मूव्मेंट को सपरस कर रही है वो आज के इस गांधी को टालरेट नहीं कर सकते और देखिए यासीन मलिक के कन्विक्शन के बाद एक और बात आप लोगों को समझनी जरूरी है कि यासीन मलिक जैसे लोग जो कश्मीरी सेपरेटिस लीडर है जो अपने आपको रेवलुशनरी बोलते हैं उनकी सच्चाई क्या है आप देखिए जो आम कश्मीरी मुस्लिम है वो क्या करता है वो अपना मदरसे में जाता है, मस्जिद में जाता है, उसको वहाँ रैडिकलाइज करते हैं उसको आतंकवादी बनाते हैं, वो सेक्यूरिटी फोर्से से गोली खाता है जबकि उनके जो revolutionary leader लोग हैं वो लोग cafe's में चिलाक्स कर रहे हैं जो बड़े-बड़े separatist leader हैं वो लोग आराम की जिन्दगी जी रहे हैं उनके बच्चे जो हैं वो अमेरिका में, Australia में, Europe में, doctor हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, मौच की जिन्दगी जी रहे हैं यह है इन revolutionaries की सच्चाई, यह लोग मौच कर रहे हैं और इनके जो गरीब followers हैं वो इंडियन आर्मी से गोलिया खा रहे हैं आप imagine कीजिए कि क्या ऐसा situation हो सकता था कि शिवाजी पैरिस में चिलैक्स कर रहे हैं और वो Marathās को भल रहे हैं कि जाकर औरंफेप को हराव क्या ऐसा situation हो सकता था कि महाराणा प्रता शिमिला में चिलाक्स कर रहे हैं और राजपूतों का बोल रहे हैं कि मेवाड को मुगलों के चंगुल में आने मन देना लेकिन ये जो कश्मीरी सेपरेटिस रेवलुशनरी है ये लोग यही करते हैं और देखे अब जब कि यासिन मलिक कन्विक्ट हो चुका है तो इंडियन गवर्मेंट की और इंडियन कोट्स की ये ड्यूटी बनती है कि नाए ने जो बाकी टर्रिस्टों को भी चार्ज किया है उनके उपर भी केस लगाया है उनको भी जल्द से जल्द कन्विक्ट किया जै NIA ने जो बाकी टर्रिस्टों को चार्ज किया है उनके नाम है फारुक एहमद डार, एलियस, बिटा कराटे, शबीर शाह, मसरत आलम, मुहमद यूसुफ शाह, आफताब एहमद शाह, अलताफ एहमद शाह, नईम खान, मुहमद अकबर खांडे, राजा महराजुद्दीन कलव बशीर एहमद भट, जहूर एहमद शाह वटाली, शबीर एहमद शाह, अब्दुर राशिद शेख, और नवल किशोर कपूर, गवर्मेंट को ये एंशोर करना चाहिए कि जल्दी से जल्दी फास्ट्रेक कोर्ट्स इन सारे आतंकवादियों पर लगाया जाएं और दो तीन साल के अंतरगत इन सब को टेरर चार्जेस पर कन्विक्ट किया जाएं और या तो उमर कैद की सजा दी जाएं या फिर फासी दी जाएं और देखिए फाइनली, मैं ये मानता हूँ के यासीन मलिक की जो सेंटेंसिंग हुई है, ये इंडिया के लिए और कश्मीरी को वापस कश्मीर में रिसेटल नहीं किया जाता, क्योंकि आज आप कश्मीर की हालत देखिए, आर्टिकल 370 को अब्रोगेट किये हुए आल्मोस्त तीन साल हो चुके है, उसके बावजूद आप देखिए कि सिरफ 2022 में किस तरह से कश्मीर में बेगुना कश्मीरी हिंदू करने का एक ही तरीका है, जो कई लोगों ने सिजेस्ट किया है कि कश्मीर में एक बड़ी जमीन कश्मीरी हिंदूओं को दी जाए, जहांपर कश्मीरी हिंदूओं को रिसेटल किया जाए, उनके घर बनवाये जाए और उसके साथ साथ हजारों एक्स मिलिटरी सर्विसमेन और करन्टी सर्विंग इंडियन आर्मी ओफिसर्स को भी वहाँ पर सेटल किया जाए, और उनको परियाप्त वेपन्स प्रोवाइड किया जाए, ताकि वो अच्छी तरह से अपनी सुरक्षा कर सके और कश्मीरी हिंदू वहाँ पर महफूस फील करें, इससे पहला फायदा ये होगा कि कश्मीर में जो डिमोग्राफिक प्रोब्लम है, उसमें थोड़ा बैलन्स आएगा, दूसरा फायदा ये होगा कि कश्मीरी हिंदू वहाँ पर एक्चुली सेफ फील करेंगे, तीसरा फायदा ये होगा कि जो बिजनेसेज हैं, जो आर्टिकल 370 के जा सकता है, और चौता फायदा ये होगा कि वह एक बहुत बढ़िया बेस बन सकता है, जहां से फिर इंडियन गवर्मेंट जो है, प्योके को भी पूरी तरह से इंडिया में इंटिग्रेट करने की कोशिश कर सकती है, और देखिए चलिए यासी मलिक को उमरकैद की सजा देखना पड़े, तब जाकर भारत को और कश्मीर के हिंदूों को सही मायने में इंसाफ मिलेगा, और देखिए लेट्स बी ओनेस, देखकर लगता नहीं है कि जो भारत का पड़ोसी देश है, उसके पास बहुत capability बची है, योके को बहुत दिनों तक अपने पास रखने के क्योंकि आज देखें, जिस समय पर ये विडियो रिकॉर्ड हो रहा है, उस समय पर पाकिस्तान का जो capital है, इसलामाबाद, उस पूरे capital में आग लगी हुई है, तुमसे ना हो पाएगा, हमें तुमानल अच्छा बिलकूर ठीक नहीं लग रहा है, तुमसे ना हो पाएगा, और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि यासिन मलिक के conviction आने के बाद आपके क्या opinions है, क्या आप खुश है, क्या आप disappointed है, और मैं आपसे ये भी पूछना चाहता हूँ कि कश्मीरी हिंदूों को कश्मीर में safely resettle करने के लिए हमें क्या steps लेने चाहिए और P.O.K को इंडिया करने के लिए, क्या steps लेने चाहिए, अपने जवाब नीचे comment section मुझे जरूर बता है, बाकि अगर आपको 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 पसंद है, तो प्लीज आपको एक like दे, एक thumbs up दे, इससे मेरी बहुत मदद होती है, इससे show की बहुत मदद होती है, जैसा कि मैंने competition announce करना चाहता हो, जिसमें मैं अपने audience को कुछ prizes भी देना चाहता हो, उस competition के बारे में मैं next week थोड़े detail में आपको explain करूँगा, तो अगर आप उस competition के बारे में और जानना चाहते हैं, तो subscribe button क्लिक करें, bell icon को दवाना बिल्कूल ही ना भोले, अगर आप शाम शर्मा शो के एक supporter बढ़ना चाहते हैं, तो शाम शर्मा शो को Patreon पर जरूर सपोर्ट करें या फिर YouTube पर भी एक member बने, बाकी मैं आप से अगले episode में मिलूँगा, तब तक स्वस्त रहें, सुखी रहें, फिर मिलेंगे, और आप सब को एक second बढ़ा में तो friends, news अच्छी है कि at least punishment मिली, पर खुशी नहीं हुई, क्योंकि लगा कि इनसाफ नहीं हुआ, मुझे ऐसी feeling हुई, इनसाफ में अफासी दी जाती, तो शांती मिलती हुआ, लगता कि इनसाफ हुआ है, क्योंकि जैसे AFOS officer के ओपर attack किया, इतने लोगों के ओपर mastermind था allegations थे, वो उस type के थे कि उसमें आप दे नहीं सकते फासी, तो मुझे यह नहीं समझ में आया, जिस AFOS officer के ओपर attack करके उनको किया था, वो उसके charges क्यों नहीं लगाए गई यहां, क्या बाती अंदर की मुझे समझ नहीं आई, पर at least यह है कि आज की government ने इनसाफ तो धिलाया नहीं तो कितना 30 साल से बैठे वे हैं, और वो जो है party खोल के चला रहा है जी, वो देखके तो गुसा भी आता है, और शौक भी होता है, तो वो तो बहुत है, और साथ में ने का था, J.K.L.F के और बहुत सारे लोग हैं, जिन पर अप cases होंगे, तो finally कुछ solution आ रहा है, अच सब legal cases होंगे, तो ये अच्छी बात है, दूसरा जो है, अब settlement करने के लिए अगर आप कहते हैं कि हम कुछ बीच में कश्मीर के area कर देते हैं, वहाँ पे कश्मीरी हिंदूस रहेंगे, उनको आर्मी के लोग, एक्स आर्मी के लोग, वो मेरे खाल से model ठीक नहीं है, वो hope नह करना नहीं है, कि बीच में लोग डाल दो, उनको surround करो, normally ये सब चीजें अपने आप ही ठीक होंगी, जैसे से लोग सेटल करना शुरू करेंगे, तो ये idea तो नहीं है, segregation वाली बात ही हो गई, अगर आप कहते हैं, बीच में होंगे, तो society कैसे operate करेंगी, जब आपने लोगों हो जाएंगे, progress को देखेंगे, और धीरे-धीरे जो लोग सेटल होने के लिए वापिस चले जाएंगे, समय लगेगा, मगर होना चाहिए, सई तरीके से, ऐसे zone बीच में नहीं बयाना चाहिए, मगर अच्छी बात है कि process शुरू हुआ है कि धीरे-दरे normalcy आएगी, definitely आएग जैसे से अभी court cases चलेंगे, सब लोग ठीक हो जाएंगे, और जैसे कहने अभी इनके अगे जादा लोग बोल नहीं रहें कि उनको पता है कि फाइदा नहीं है, सब कुछ Japan करता है कि अगले term में मोदी जी फिर जीते हैं, तो important है कि BGP जीते रहेगी, तब ही ऐसा होता है कि जिन लोगों को लगाया कि Congress ने नयाय नहीं दिया था, नयाय मिलेगा, point सिर यह है कि जहां-जहां Congress ने घपले किया है, वो घपले नहीं होंगे जब तक BGP है, तो लोगों को उसी तरीके से वोट करना पड़ेगा, काफी अच्छा वीडियो था, तो आप भी शेर करना अप करो, ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो में लगाऊं, आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।